Hello everyone, welcome to YES Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं MPSI 2022 की जो वैकेंसी आने वाली है उसकी परीक्षा की संपूर्ण जानकारी, जैसे एग्जाम पैटर्न क्या होगा, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, एज लिमिट क्या रहेगी और सिलेबस क्या रहेगा। तो आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। बहुत दिन से आप लोगों की मांग थी कि MPSI की जो है वैकेंसी से रिलेटेड एक वीडियो बनाइए, कब आएगी और आप लोग की परीक्षा कब लिया जाएगा और एग्जाम से पैटर्न क्या रहेंगे, क्योंकि आप लोग तैयारी करते रहिए, बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। और जो लोग चैनल पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट मध्य प्रदेश से रिलेटेड, भर्ती से रिलेटेड या एग्जाम से रिलेटेड कोई भी जानकारी आती है आप लोग को सबसे पहले इस चैनल पर देखने को मिलती है। ठीक है, चलिए मिलते हैं आप लोग को, देखते हैं कि क्या है आप लोग का exam pattern, क्या है क्वालिफिकेशन, एज लिमिट क्या रहने वाली है। ठीक है, तो आप लोग को बता दूं ये जो वैकेंसी आने वाली है उसमें आप लोग की सैलरी क्या रहने वाली, पद का वेतनमान क्या रहने वाला है। जो सैलरी का पद का वेतनमान रहता है ये 9,300 से 34,800 प्लस आप लोग का एवं ग्रेड पे वेतन जो 3600 दिया जाता है, ये आप लोग का ग्रेड पे रहने वाला है। अब तो आप लोग के ग्रेड सेवन एमपी में लागू हो चुका है, तो आप लोग ग्रेड सेवन के अनुसार आप लोग की सैलरी दी जाएगी। साथ ही साथ एज लिमिट की बात करें, बहुत लोगों को मान मानना होता है कि एज लिमिट क्या रहेगी। आप लोग यहाँ पे दिए हुए एज लिमिट अनारक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों की आयु दिनांक ये 2017 का नोटिफिकेशन आप लोग बता दूं जो है आप लोग के मध्य प्रदेश में इतनी आप लोग को MPSI में आप लोग को देखने की मिलेगी। आप लोग कम से कम क्या रहेंगे, 18 वर्ष अधिक से एक अट्ठाईस वर्ष अधिक से अधिक होना चाहिए, तभी आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम 18 वर्ष, अधिक से अधिक 28 वर्ष। और एक बात और बता दूं, 28 वर्ष से जो लोग ज़्यादा हैं किनको छूट मिलती है आप लोग बता दूं, ओबीसी, ओबीसी, एससी और एसटी को 5 वर्ष का अतिरिक्त छूट दिया जाता है, यानी आप लोग को 28 5 33 आप लोग को हो जाता है। एससी, एसटी और ओबीसी के लिए 18 से 33 वर्ष आप लोग की आयु रहेगी MPSI में, और जो जनरल के लिए अठारह, अठारह से 28 वर्ष रहने वाली, आप लोग इस बात को जरूर ध्यान रखें। इसमें दिया गया है, यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं, 5 वर्ष आप लोग को एससी एसटी के लिए दी जाती है, यानी 18 से 33 वर्ष कर दी जाती है। ठीक है, एसटी एससी और ओबीसी को छोड़कर अठारह से अठारह से 33 है, और जनरल के लिए जो है 18 से 28 आप लोग को एज लिमिट रखी गई है। इस बात को जरूर ध्यान रखिएगा। वहीं आप लोग बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, क्या एजुकेशन न्यूनतम अर्हता यानी शैक्षिक योग्यता क्या होना चाहिए, तो हर पोस्ट के लिए अलग अलग कुछ योग्यता रखी गई हैं। जैसे सूबेदार के लिए आप लोग रखा गई है कम से कम आप लोग किसी विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन होना चाहिए या उसके समतुल्य यानी उसके अनुसार होना चाहिए, यानी आप लोग ग्रेजुएशन कम से कम होना चाहिए तभी आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे में आप लोगों को ग्रेजुएशन ही मांगा है, जैसे उप निरीक्षक जिला पुलिस बल में, उप निरीक्षक विशेष शाखा में आप लोगों को ग्रेजुएशन ही माना मांगा गया है। और उप निरीक्षक क्यूडी में यहाँ पे देखिएगा, इसमें शासन द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से गणित, भौतिकी शास्त्र तथा रसायन शास्त्र के विषय में स्नातक या उसके समतुल्य होना चाहिए, यानी आर्ट से जो किए हैं या बीए वाले हैं वो लोग इस फॉर्म को नहीं डाल सकते। उप निरीक्षक क्यूडी वाले बस, उप निरीक्षक रेडियो वाले भी नहीं डाल सकते हैं और अंगुली वाले भी नहीं डाल सकते हैं, जो उप अंगुली चिन्ह होता है। और प्लाटन कमांडर को जो है आप लोग ग्रेजुएशन होना है तभी आप लोग डाल सकते हैं। यानी तीन पोस्ट के लिए आप लोग नहीं डाल सकते, जिनका तकनीकी पद टेक्नीशियन से हैं वही लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और तकनीकी का अलग दिया गया है और तकनीकी का अलग दिया गया है। आप लोग का एजुकेशन क्वालिफिकेशन मिनिमम बात करें तो ग्रेजुएशन होना ही होना चाहिए, तभी आप लोग एसआई का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इस बात को जरूर ध्यान रखें। जैसे ही पोस्ट आप लोग को डिक्लेयर होंगी कि किस किस पोस्ट के लिए निकल रही है और आप लोग का एजुकेशन क्वालिफिकेशन हर पोस्ट के लिए क्या है आप लोग को बता जाएगा। फिलहाल आप लोग का ग्रेजुएशन इसमें रहता ही रहता है आप लोग का एसआई की पोस्ट के लिए। चलिए और कुछ देख लेते हैं आप लोग के लिए। और बहुत लोग बच्चे जानना चाहते हैं कि आप लोग की परीक्षा किन किन चरणों में होती है। आप लोग से पूछना है, जो भी आप लोग के मन में सवाल हो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। या आप लोग एक बात और बता दूं, YES Academy के इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किए तो फॉलो कर लीजिए, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होता है आप लोग को इंस्टाग्राम पर अपडेट कर दिया जाता है। इंस्टाग्राम की लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे दे दी गई है, फटाफट जाके फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ आप लोग तो परीक्षा की जो योजना है, सबसे पहले आप लोग की लिखित परीक्षा जो आप लोग सीबीटी बोल सकते हैं, क्या कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट बोल सकते हैं। पहली जो परीक्षा होती है सीबीटी होती है। द्वितीय चरण में जो परीक्षा होती है शारीरिक प्रवृत्ता यानी आज को आप लोग का फिजिकल टेस्ट होता है। थर्ड राउंड में आप लोग का साक्षात्कार यानी आप लोग का इंटरव्यू लिया जाता है, ठीक है। तीन राउंड में यह पेपर लिया जाता है, तभी आप लोग का एसआई में सिलेक्शन दिया जाता है। और प्रथम चरण में जो आप लोग का एग्जाम होता है इसमें देख लीजिए कैसे होते हैं। तकनीकी पोस्टों के लिए विज्ञान, गणित, भौतिकी शास्त्र, रसायन में दो घंटे के पेपर होता है, सौ अंक के होते हैं। और हिंदी, अंग्रेजी, दक्षता और सामान्य ज्ञान तकनीकी और तकनीकी दोनों के लिए होता है, ये तीन घंटे के पेपर होता है, दो सौ अंक का होता है। यानी आप लोग का ये आप लोग का एक प्रकार का exam pattern हो गया, ठीक है। आप लोग ध्यान इसकी स्क्रीनशॉट भी आप लोग ले सकते हैं। और साथ ही साथ आप लोग को और बता दूं कि आप लोग को 800 मीटर की दौड़ रहती है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि पुरुष महिला के लिए दो मिनट चालीस सेकंड रखा गया अवसर, एक अवसर में आप लोग को निकालना पड़ेगा। महिलाओं के लिए तीन मिनट अस्सी सेकंड और भूतपूर्व सैनिक के लिए तीन मिनट पंद्रह सेकंड का समय रखा गया है। एक ही अवसर दिया जाता है आप लोग को दौड़ने के लिए, ठीक है, 800 मीटर का। और लंबी कूद भी आप लोग को उम्मीदवारों की लंबी कूद क्वालिफाई करने हेतु निर्धारित न्यूनतम दूरी आप लोगों को तय की जाती है। न्यूनतम दूरी अभी तय नहीं की गई है। पुरुष के लिए देखिए तय की गई तेरह फीट है, तीन अवसर दिए जाके लंबी कूद में। महिला के लिए दस फीट तीन अवसर और भूतपूर्व सैनिक के लिए दस फीट तीन अवसर के लिए। और थर्ड में राउंड में आप लोग को गोला फेंक है, इसमें भी पुरुष के लिए उन्नीस फीट, गोले का वजन साढ़े सात दशमलव दो सात किलोग्राम रहता है, तीन अवसर दिए जाते हैं। महिला के लिए पंद्रह फीट चार किलोग्राम का अवसर रहता है। भूतपूर्व सैनिक के लिए भी साढ़े सात का आप लोग को तीन अवसर दिए जाते हैं। ये आप लोग के फिजिकल टेस्ट की बात हुई। आठ सौ मीटर दौड़ रहती है, दो मिनट चालीस सेकेंड में एक अवसर दिया जाता है, ठीक है। और आप लोग के जो भी मन में आप लोग सवाल हो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, आप लोग को रिप्लाई जरूर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।